Monica. आज हम लोग करेंगे क्लास एट का असाइनमेंट। मतलब एक असाइनमेंट है मेरे पास आया है तो मैंने सोचा आपको सॉल्व करके दिखाया जाए। जिन लोगों का एग्ज़ाम है उन लोगों को हेल्प मिलेगा, जिनका मॉड्यूल फाइव में से थोड़ा और मॉड्यूल सिक्स से आ रहा है। तो सबसे पहली वाली एक्सरसाइज है एर्गेंस वो उधर वो ही। वो का मतलब होता है वेयर एंड वोहीन का मतलब होता है वेयर टू, राइट, कहाँ को। तो ये कहाँ कहाँ हम कैसे डिसाइड करेंगे, कहाँ पर क्या लगाएँ? जहाँ मूवमेंट वाली वर्ब है वहाँ वही लगाएँगे, जहाँ नो मूवमेंट वाली वर्ब है वहाँ वो लगाएँगे, राइट। मूवमेंट वाली वर्ब मतलब गेहन फारन फ्लीगन तरह की है तो हम वही लगाएँगे, अदरवाइज वो। तो पहला sentence, dash fahren wir am Sonntag। Fahren movement वाली वर्ब, जा रहे हो ना एक प्लेस से दूसरी जगह, तो यहाँ वहीन आएगा, wohin, right. Next, dash liegt das Papier, कहाँ पर है पेपर, तो wo liegt das Papier। Dash is mein Buch, where is my book, तो wo ist mein Buch, no movement वाली वर्ब है ना। डैश कान इश डॉइच लर्नन, कहाँ मैं सीख सकती हूँ, तो वो कहाँ को नहीं कहाँ। तो बेसिकली जहाँ फारन, जहाँ पर आपका फारन, आपका गेहन या आपको फ्लीगन दिखाई दे तो आपको वो ही लगाना है, अदरवाइज वो, राइट, या राइजन, इस तरह की वर्ब दिखे तो ठीक है। तो इससे पता ही चल जाएगा। काउफ्ट है तो यानी कि ये चार नहीं है तो वो, तो वो काउफ्टमैन ब्यूशर कहाँ खरीद सकते हैं। डैश लेग मार्क्स एंड डेपेश। अब लेगन है, आपको लेगन देखना है। आपने जब हमने चैप्टर थ्री किया था तो मैंने आपको कुछ वर्ब्स बताई थी, आकुजाटे वाली, डाटे वाली, तो वैक्सल प्रपोजिशन में तो कौन कौन सी आकुजाटे वाली, जैसे आपकी स्टेलन, लेगन, राइट, हैंगन। अगर आपने चैप्टर थ्री किया होगा तो ये वर्ब्स को भी देखना है आपको, कॉमन, और यहाँ पर स्टेहन, लीगन, हैंगन इसमें भी है, इसमें डुअर नहीं होगा, एंड जाइन, और एक जित्सन भी होती है, राइट। ये डाटिव है, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर देखो लेगन है तो यहाँ पर लेगन आ गई है, तो ये चार के अलावा ये वाली वर्ब्स भी हैं जो आकुजाटिव है। सामान रखने जा रहे हो तो वो ही लेग मार्क्स एंड टेपिश, कहाँ रखने जा रहे हैं मार्क्स टेपिश। अब स्टेहन आ गया, स्टेहन डाटिव है तो वो स्टेट <coughs> दी टाश। गेहन आ गया तो वहीन, वहीन गेज दो मिड देम सुख, तुम सुख में कहाँ जा रहे हो। तो बेसिकली आपको किसको कंसिडर करना आकुजाटिव के लिए, स्टैनन, लेगन, हैंगन, कॉमन, फारन, गेहन, फ्लीगन, ये तो है ही, साथ में कोई सामान आप प्लेस करने जा रहे हो तो ये वर्ब यूज करोगे, क्लियर है। अदरवाइज डाटिव के लिए ये वाली हो गई, डाटिव के लिए अलग हो गई, स्टेहन, लीगन, हैंगन, जाइन, जित्सन, या बाकी कहाँ जहाँ पर एसन, ब्लाइबन, ये सब होगी, क्लियर है। तो जहाँ पर ये, ये आपकी आकुजाटिव हो गई। चलिए आगे चलते हैं।
नेक्स्ट है आपको Konjugiere das Verb im Partizip Perfekt, Partizip Perfekt लिखना है आपको वर्ब का। पेटर ist mit Tina ins Kino, अब गेहन का परफेक्ट गेगांगन, ये याद होना चाहिए, गेहन का परफेक्ट गेगांगन। Ich habe dich sehen का परफेक्ट गेजेहन, ये याद करना है। Ich habe eine Cola getrunken, जो त्रिंकन है वो गेत्रुंकन में चेंज हो जाता है, आई यू में चेंज हो जाता है, और गे तो लगता ही है। Er ist mit dem Zug nach Berlin gefahren, ये इरेगुलर वर्ब है सारी, तो गे लग गया। Ich habe meine Tante besucht, जो वर्ब बी से स्टार्ट होती है उनमें गे नहीं लगता। Ich habe einen Apfel gegessen, तो आपको बेसिकली इन लो, इन सब का आपको याद होना चाहिए परफेक्ट। तो मैंने सीधा परफेक्ट ही लिखा हुआ है। बी से जो स्टार्ट होती है उनमें गे नहीं लगता, आ, आई वाला यू में चेंज हो जाता है, बाकी तो आपको याद करना होगा। क्लियर है? इस तरह से एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट, एर्गेंस, देयर और देम, आपको या तो देयर भरना है या देम, मतलब डाटे वाला। Ich treffe dich vor, मैं स्कूल के बाहर मिलूंगी, सामने मिलूंगी, तो दी शूलो होता है, दी किस में चेंज हो जाएगा? देयर में, क्योंकि फोर डाटिव प्रपोजिशन है, right. Thomas trifft seinen Freund vor der Apotheke, Apotheke जो भी चीज दी है ना, डाटे में क्या होता है, जो चीज दी वाली होती है वो देयर में चेंज हो जाती है, और जो देयर और दास वाली चीजें हैं वो देम में चेंज हो जाती हैं। ये डाटिव है, ये नॉमिनेटिव है, राइट। तो हमें बस ये देखना है। तो ये दी अपोथेका होता है किसमें चेंज हो गया? देयर में। तो ich treffe dir vor dash Kino, Kino das होता है, किसमें चेंज हो जाएगा? फोर देम कीनो, ठीक है। इन फ्रंट ऑफ ट्रेफन मिल रहे हैं, ये वेक्सल प्रपोजिशन है, and you are meeting in front of, तो no movement. We treffen uns in dem Restaurant, right. Restaurant के अंदर, रेस्टोरेंट दास होता है तो देम में कन्वर्ट हो गया। वी आर मीटिंग, जो ट्रेफन है बेसिकली you are meeting, आप कहीं एक पोजीशन में मिलते हैं ना, कोई मूवमेंट नहीं है। Thomas trifft seinen Freund vor der Eisdiele, Eisdiele के सामने। क्लियर है? Können wir uns neben dem Kaufhaus treffen, treffen मिल रहे हैं, नो मूवमेंट वर्ब, तो वो हो गया। काउफहाउस का आर्टिकल दास होता है, देम में चेंज हो गया। क्लियर है? तो किस पे डिपेंड कराइए? हमारी आर्टिकल पे। इन चीज़ों के आर्टिकल आपको पता होने चाहिए। आर्टिकल पता होंगे, इसका आर्टिकल दी होता है, देर में चेंज हो गया, इसका आर्टिकल दी होता है, देखो जितने भी ई एंडिंग वाले हैं वो दी होंगे, तो ये तीन तो आपके हो गए। हाउस हमारा दास होता है तो ये हो गया। बचा कीनो एंड रेस्टोरेंट, ये दास है, ये तो याद ही कर लेंगे हम। क्लियर है? ये हमारा आपका ये एक्सरसाइज हो गई। अब आगे की एक्सरसाइज एक और असाइनमेंट है, वो भी कर लेते हैं। यहाँ पर ये एग्ज़ाम में डेफिनेटली आ सकता है आपको लीगन, लेगन, स्टेलन, स्टेयन। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि कौन कौन सी आकुजाटिव होती हैं। आकुजाटिव होती हैं और डाटिव होती हैं। जब हम कोई सामान प्लेस करने जाते हैं, स्टेलन, लेगन, हैंगन, जिश, जेटसन एंड कॉमन, ये आपकी आकुजाटिव है जिसमें आप आकुजाटिव लगाओगे। सारी मूवमेंट वाली है। स्टेलन मतलब कोई चीज़ स्टैंडिंग पोजीशन पे रखने जाना, लेगन कोई चीज़ लाइंग पोजीशन पे रखने जाना, और कोई चीज़ पहले से रखी है तो स्टेहन, लीगन, लीगन मतलब पड़ी है, हैंगन मतलब टंगी है, हैंगन दोनों में आता है, यहाँ डुअर मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये जिटसन आप ऑलरेडी बैठे हो, और जाइन कोई चीज़ ऑलरेडी है, तो ये वर्ब को देखना है आपको। गेहन फारन फ्लीगन के अलावा आकुजाटिव की ये वाली वर्ब है। तो यानी कि ये लीगन क्या है, लीगन यहाँ पर है, ये डाटिव है, लेगन आकुजाटिव है। स्टेलन रखने जा रहे हो या आकुजाटिव, स्टेहन डाटिव, यानी कि कोई चीज़ रखने जा रहे हो तो उसको लेगन लाइंग पोजीशन पे, तो ये स्टेलन मतलब स्टैंडिंग पोजीशन पे। टीना डैश दी वासा ऑफ देम टिश, टीना अब डुअर आ गई ना, कोई रखने जा रहा है, और वास क्या होता है, वास स्टैंडिंग पोजीशन पे होता है, तो टीना स्टेल्ट। अब बच्चे क्या करते हैं, जो मिस्टेक करते हैं वो कॉन्जुगेशन की, टीना दिया हुआ है तो टीना की कॉन्जुगेशन लगानी है, ऐसे नहीं स्टेलन लिख दिया कुछ भी। दी सेडेज डैश ऑफ देम टिश, जैसे टिश है उसके ऊपर सीरीज रखी है, ऑलरेडी रखी है ना, सीरीज प्लूरल है, तो लीगन और लाइंग पोजीशन पे होती है तो हम डाटिव लगाएंगे। जहां पर डूअर है, जो यानी कि कोई काम कर रहा है, तो वहां पर डूअर मतलब कोई सब्जेक्ट है जो काम कर रहा है, तो आपका आकुजाटिव लगेगा। और यहाँ पर डाटिव में डूअर की जरूरत होती नहीं है, जैसे हम बोले the book is on the table, तो यहाँ कोई डूअर की जरूरत नहीं है, तो ये डाटिव सिचुएशन हो गई। और मैं बोल रही हूँ I am keeping the book on the table, यानी कि आई, तो आई की कॉन्जुगेशन लगेगी, कोई कर रहा है तो ये आकुजाटिव सिचुएशन है। देयर स्ल्यूशल, देखो कोई भी चीज़ है वो ऑलरेडी रखी है ड्रॉर में, तो liegt in der Schublade, Schublade मतलब ड्रॉर। We are dash, अब we are subject आ गया, कोई काम कर रहा है। We are dash den Stuhl vor dem Schreibtisch, हम चेयर को श्राइबटिश के सामने रख रहे हैं, तो स्टैंडिंग पोजीशन में रखते हैं, तो we are stellen, right, standing position पे रखने के लिए ये यूज होता है। इश अगेन डूअर आ गया, कोई रख रहा है। Ich dash die Flasche auf dem Tisch, मैं टिश के ऊपर बॉटल रख दो, इसको भी स्टैंडिंग पोजीशन में रखते हैं तो stelle। Mein Vater dash den Drucker auf dem Tisch, printer को मेरे फादर रख रहे हैं टेबल के ऊपर, अगेन मूवमेंट वाला, तो अब ये लेक्ट आएगा क्योंकि लिटा के रखते हैं प्रिंटर को, खड़े होके नहीं रखते। Der Schrank, अब एक अलमीरा है वो ऑलरेडी किनारे पे खड़ी है, अब Schrank जो होती है वो स्टैंडिंग पोजीशन पे तो स्टेट आएगा। और यहाँ पर कारपेट बिछा हुआ है ऑलरेडी auf dem Boden मतलब फ्लोर पे तो liegt। समझ में आया? यानी कि जहाँ डुअर मिलेगा, जैसे wir, ich, mein Vater, तो ये टीना, तो आपका आकुजाटिव लगेगा। कोई सामान रखने जा रहा है तो लिटा के रख रहे हो तो legt, और कॉन्जुगेशन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, तो ich है तो stelle, wir है तो stellen, क्योंकि स्टैंडिंग पोजीशन वाला, टीना है तो stellt, राइट। सामान ऑलरेडी रखा हुआ है, जैसे सामान ऑलरेडी रखा हुआ है तो जैसे दी सीडीज है, यहाँ कोई डुअर नहीं है तो हमारा डाटिव सिचुएशन, और सीडीज लाइंग पोजीशन पे होती है तो liegen, Schlüssel liegt, der Schrank steht, der Teppich liegt। Clear है कि सामान कौन सी पोजीशन पे, स्टैंडिंग पोजीशन में रखा है या लाइंग पोजीशन में रखना है, उसके अकॉर्डिंग आपको कॉन्जुगेशन लगानी है। क्लियर है? अब ये क्योंकि सामान है, सामान की कॉन्जुगेशन हमेशा ए एस ई एस वाली होती है, प्लूराल है तो liegen। Clear है? ये इस तरह से करेंगे, बहुत आसान है और ये एग्जाम में डेफिनेटली आने वाली है। नेक्स्ट एक्सरसाइज, Wo kauft man Blumen, कहाँ से इंसान ब्लूमन खरीद सकता है? तो आप क्या बोलोगे, ब्लूमन कहाँ से खरीदते हैं? In dem Blumenladen। बस ये पता होना चाहिए, ब्लूमन लाडन। ब्लूमन लाडन का आर्टिकल वैसे होता है there, there होता है, और मैंने देम क्यों लगाया क्योंकि क्वेश्चन वो में पूछा जा रहा है, वेयर। जब वो में पूछते हैं तो आंसर किस में आता है, डाटिव में, यानी कि प्रेपोजिशन प्लस डाटिव सिचुएशन लगती है। तो इन देम, ये मैंने वेक्सल प्रेपोजिशन लगाई और देयर किसमें चेंज हो जाता है, देम में। तो इन देम ब्लूमन लाडन मतलब फ्लावर शॉप। Wo kauft man Pizza? In der Pizzeria, right. Wo kauft man Bücher? In der Buchhandlung. Wo kauft man Kuchen, cake कहाँ खरीद सकते हैं? In der Konditorei। अभी मैं आंसर लिख देती हूँ फिर समझाती हूँ। Wo kauft man Kleider, कपड़े कहाँ खरीद सकते हैं? क्लाइडर बुटीक में, इन there Kleider boutique. जिसको नहीं समझ में आ रहा वो चैप्टर वाली वीडियो देखिए, आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। ऑलरेडी प्लेलिस्ट गिवन है यूट्यूब पर। Wo kauft man Fleisch? In der Metzgerei। Wo kauft man Eis? In der Eisdiele। Wo kauft Medikamente? In der Apotheke। देखो अब क्या है, अब चीज को समझो कि हम हमारा क्वेश्चन वो में था, यानी कि where one can buy pizza, है ना, पिज्जा हो गया, ब्लूमन हो गया। अब कोई चीज हम शॉप पे खरीदेंगे उस शॉप का आर्टिकल पता होना चाहिए, तो ब्लूमन लाडन का आर्टिकल there होता है, इसलिए देम में कन्वर्ट हो गया। बाकी पिज्जा मिलता है पिजेरिया में, जिसका आर्टिकल होता है दी, ठीक है, दी होता है, तो किसमें चेंज हो गया, दी होता है, दी किसमें चेंज हो गया? देयर में। डाटिव में दी देयर में चेंज हो जाता है ना, इसलिए इन देयर पिजेरिया लगाया। Buchhandlung का आर्टिकल भी दी होता है, कॉन्डिटोराई का आर्टिकल भी दी होता है, क्लाइडर बुटीक का आर्टिकल भी दी होता है, मैथ्सगराई का आर्टिकल भी दी होता है, आइसजेला का आर्टिकल भी दी होता है, अपोतका का आर्टिकल भी दी होता है, इसलिए यहाँ पर there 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 में कन्वर्ट हो गया। क्लियर है? क्या बताया था मैंने? मैंने ये बताया था जिन चीज़ों की एंडिंग दो वोवल पे एंड होते हैं, वो यू एन जी एंडिंग होती है, दो वोवल पे एंड हुई, राइट। ये देखो ई ई एंडिंग, ये सारे दी होते हैं, आपको याद करने की भी जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ एंडिंग याद करनी है। यू एन जी एंडिंग मिली दी, दो वोवल पे एंड हो रहे हैं दी, राइट, ई एंडिंग हो रही है तो दी, बस एक ब्लूमन लाडन याद करना था, that is there, तो वो देम में कन्वर्ट हो गया, राइट। ये there the there में कन्वर्ट हो गया क्योंकि वो में क्वेश्चन है तो डाटिव लगता है। समझ में आया? इसलिए मैंने क्या लगाया, वो kauft man Blumen in dem Blumenladen, वो kauft man Pizza in der Pizzeria. Pizzeria में कोई मूवमेंट नहीं हो रही है, कहाँ खरीदते हैं वो में क्वेश्चन है, तो दी देयर में कन्वर्ट हो गया। क्लियर है इतना? ये एग्जाम में आएगा और ये सारे वर्ड्स पता होने चाहिए कौन सी चीज़ कहाँ मिलती है, राइट। अब बिल्डन सी जाट्स, ये है आपका जम्बल सेंटेंसेस, आपको करेक्ट करके लिखना है। हम लिखते हैं जैसे ये पहला दिया हुआ है, दास रेस्टोरेंट नेबन लीग देयर बेकर आए, तो आपको सब्जेक्ट लेना है, subject verb preposition and object. Preposition देखनी है क्या है, उसके अकॉर्डिंग ऑब्जेक्ट लगाना है, ठीक है। तो दास रेस्टोरेंट, पहले सब वो देखना है नॉमिनेटिव वाली फॉर्म, तो वो सब्जेक्ट में नॉमिनेटिव आएगा ना। दस रेस्टोरेंट लीक्ड प्ले मतलब सिचुएटेड है, कहाँ है, नेबन देयर बेकर आए, क्योंकि नॉर्मली दी बेकर आए होता है ना, वो ऑलरेडी उन्होंने बनाकर दिया हुआ है, बेकर आए, राइट। इस तरह से आप कर सकते हो। नेक्स्ट, अब सब्जेक्ट देखो, इसमें सब्जेक्ट क्या है, वियर। वियर, फिर वियर की कॉन्जुगेशन त्रेफन उन्स, वियर त्रेफन उन्स आता है, ठीक है, त्रेफन के साथ उन्स आता है, वियर के साथ। फोर देयर स्प्राक ऑलरेडी इन्होंने दी देयर में कन्वर्ट करके दिया हुआ है, स्प्राक शूल। क्लियर है। Next, dash liegen in die Papiere der Schule, जो जो पेपर है नॉमिनेटिव फॉर्म देखो, ये डाटिव फॉर्म है नॉमिनेटिव, तो ये सब्जेक्ट है। Die Papiere liegen in der Schublade, की डोर में है। क्लियर है? नेक्स्ट इसमें देखो दास आउटो सब्जेक्ट लग रहा है। Ist sehr schön von meiner Schwester तो आप ये बोल सकते हो the Auto of my sister is very beautiful तो das Auto von meiner Schwester ist sehr schön मेरी सिस्टर का ऑफ़ my sister right ये आप कर सकते हो। Das Handy in der Tasche तो दास हैंडी सब्जेक्ट वाला देखा das Handy ist in der Tasche वो बैग में है। क्लियर है? Next Markus legt in der Schublade das Papier तो मार्कुस रखने जा रहा है, ये legen होता है ना, रखने जाना। कौन रखने जा रहा है? मार्कुस। तो सब्जेक्ट हो गया Markus। Legt das Papier in der Schublade Schublade होता है ड्रॉर ब्लाड ठीक है? नेक्स्ट das Bild der Wand anhängt तो सब्जेक्ट ये लग रहा है। तो दास बिल्ड पहले सब्जेक्ट ढूंढ लो, फिर वर्ब लगा दो। Das Bild hängt an der Wand कि वो दीवार पे टंगी है। अन देर वांट फाबियो, अब फाबियो यहाँ पर सब्जेक्ट है तो फाबियो यहाँ पर इन्होंने वर्ब नहीं लगाई है तो यहाँ पर ली, हमारा लीगन वर्ब लग देते हैं। लीक्ड तो फाबियो लीक्ड <coughs> देर कुखन, नहीं, ये नहीं आएगा, क्योंकि देर कुखन दिया हुआ है, देम एस्टिश दिया हुआ है, आउफ देम एस्टिश ये तो आएगा। फाबियो लीक्ड then कुखन, इन्होंने उस फॉर्म में नहीं दिया हुआ, आउफ देम एस्टिश। क्लियर है? फाबियो लीक्ड तो इन्होंने नॉर्मल फॉर्म में दिया हुआ, आपको आकुजाटी में करना है। क्या रखने जा रहे हैं? कुखन। फाबियो लीक लेक्ट then कुखन, एक मिनट, क्योंकि यहाँ डूअर है तो इनको एक वर्ब चाहिए लेक्ट। लेक्ट मतलब रखने जाना। तो Fabio legt den Kuchen auf dem auf dem Esstisch तो फाबियो रखने जा रहा है केक को एस्टिश पे। फाबियो सब्जेक्ट हो गया, ये ऑब्जेक्ट हो गया which is आकुजाटिव, तो इसलिए देर देन में चेंज हो गया। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you very much. आप इसको फॉलो करेंगे तो आपको कुछ बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा।